ये प्रॉब्लम सिर्फ मेरे साथ नहीं है, मेरे जैसी और भी बहुत सारी लेडी के साथ यही सेम प्रॉब्लम है। दोस्तों, आज के दिन की शुरुआत हम करते हैं एक अच्छे से सुविचार के साथ। फ्रेंड्स, जीत और हार दोनों आपके सोच पर निर्भर होता है। मान लो तो हार है और ठान लो तो आपकी जीत तो पक्की है। सुबह सुबह मैंने उठ के अपना घर का जो भी काम है, झाड़ू पोछा वगैरह वो सब मैंने कर लिया। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे पूजा कर रही हूँ। पूजा मेरी हो चुकी है, इसके बाद अथर्व की पूजा हो जाएगी, फिर हम लोग बाकी सब काम करेंगे। Hello friends, welcome back to my new blog. I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल अच्छी हूँ। और अभी बज चुका है 11:45। अभी मैं अथर्व को लेके जा रही हूँ डॉक्टर के पास, क्योंकि अभी उसकी मेडिसिन ख़त्म हो चुकी है और मुझे भी डॉक्टर को दिखवाना था अपने लिए। तो उसके लिए हम लोग बस अभी निकल रहे हैं और जल्दी नंबर है हमारा, सात आठ नंबर है और लगभग ट्वेल्व थर्टी तक हम लोग को पहुँच जाना है। तो लेट हो जाएगा जल्दी अगर नहीं निकलती हूँ। फटाफट से जाती हूँ, डॉक्टर दिखाती हूँ, उसके बाद घर आती हूँ। घर आने के बाद आप सभी के साथ एक मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। उसके लिए आपको मेरी ब्लॉग को एंड तक देखना पड़ेगा फ्रेंड्स। अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जल्दी मिलती हूँ आप सबसे थोड़ी देर के बाद। ऑटो हमने ले लिया है और ऑटो काफ़ी खाली था, कोई था नहीं, बस हम लोग दोनों ही बैठे हुए थे। काफ़ी ज़्यादा बाहर में भी भीड़ था और इतना कड़ा धूप है पिछले कुछ दिनों से, बारिश तो हो ही नहीं रही है। बारिश होता है तो एकदम लगातार बहुत बारिश होता है, नहीं तो फिर मिलता ही नहीं है बारिश। और यहाँ पे हम लोग डॉक्टर के पास पहुँच चुके हैं, अपने नंबर आने का वेट करते हैं, जल्दी से फिर मेडिसिन लेके फिर हम लोग फटाफट से घर के लिए निकलते हैं। डॉक्टर हमने दिखा दिया है, फिर मैंने स्टॉल मुँह पे बांध लिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा बाहर में धूप है, एकदम स्किन लग रहा है कि एकदम जल रहा है, उतना ज़्यादा कड़ा धूप है, पता ही नहीं चल रहा है कि अभी दुर्गा पूजा पहुंच गया है, लेकिन एकदम ठंडा का कोई नामो निशान ही नहीं है। तो बस हम लोग दोनों निकल गए हैं। निकलने के बाद यहाँ पे बगल में ही गोलगप्पा वाला बैठता है, तो लगाता है अपना स्टॉल। तो अथर्व को खाना था, अथर्व को गोलगप्पा खाना था, पापड़ी खाना था, तो बस वो सब खा लिया। फिर आते टाइम कुछ सब्जी वगैरह मैंने ले लिया, ऑयल भी ख़त्म हो चुकी थी, तो बस ये ज़रूरत की चीज़ें थी तो मैंने ले लिया है। लेने के बाद फिर मैं बाकी सब काम अपना स्टार्ट करूँगी। तो यहाँ पे मैंने आंवला भी लिया है क्योंकि आंवला बहुत ज़रूरी होता है, खाना बहुत फ़ायदा करता है। और यहाँ पे अभी मैं किचन पे आई हुई हूँ एक प्यारी सी रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने के लिए। ये है मार्बल केक की रेसिपी, बहुत ही सिंपल है, झटपट से बनेगी। और आज ना मैं ओवन यूज़ करूँगी, ना कढ़ाई यूज़ करूँगी और ना ही मैं अंडा वगैरह यूज़ करूँगी। सिंपल सी बनेगी, झटपट से बनेगी, पंद्रह मिनट में केक बन के तैयार हो जाएगा। इसके लिए मैंने आधा कटोरी लिया था दही। घर का जमा हुआ नॉर्मल टेम्परेचर वाला दही था और यहाँ पे मैंने लगभग एक कटोरी जितना लिया था शुगर। शुगर को मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और आप कोशिश करें कि ग्राइंड करके ही शुगर यूज़ करें। अगर आप ग्राइंड नहीं करेंगे तो वो अच्छी तरीके से मिक्स होने में बहुत टाइम ले लेता है। तो बस दही बहुत ज़्यादा खट्टा आपको नहीं लेना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स है। और फिर मैंने क्या किया, दही में शुगर को मिक्स कर लिया है। और हमेशा एक ही कटोरी, एक ही मेज़रमेंट वाली कटोरी यूज़ करें। अगर आपके पास मेज़रमेंट कप है तो ठीक बात है, नहीं है तो आप एक ही कटोरी यूज़ करें ताकि आपको इजी होगा, सारे मेज़रमेंट सही सही रहेंगे। और मैंने यहाँ पे आधा कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने ले लिया है रिफाइंड ऑयल। बस इसको हम अच्छी तरीके से फेंट लेते हैं और थोड़ा सा मैंने चुटकी भर नमक इसमें डाल दिया है ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। अब इसे हम अच्छी तरीके से फेंट लेते हैं। बच्चों को भी घर के काम पे आपको इन्वॉल्व करना चाहिए ताकि वो धीरे धीरे उन्हें ये सब आदत भी लगे और वो अच्छे से कर पाएँ। तो बस उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है मैदा। मैंने यहाँ पे लगभग दो कटोरी मैदा लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे आप आटा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैदे को हम अच्छी तरीके से छान लेते हैं। छानने के बाद मैं बस इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं जो बैटर हमारा है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा बना है, तो इसको अभी थोड़ा सा पतला करने के लिए मैं थोड़ा सा दूध इसमें ऐड कर दे रही हूँ। दूध हमें नॉर्मल टेम्परेचर वाला लेना है, ना ही गर्म ना ही ठंडा। दूध डाल के मैंने अच्छी तरीके से उसे मिक्स कर लिया है। जितनी अच्छी तरीके से फेंटेंगे ना आपका केक उतना अच्छा रहेगा। हमारे बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम सही सही है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा अमूल पाउडर ऐड किया है। छोटा चम्मच में मैंने लगभग इसमें दो छोटा चम्मच मैंने डाल दिया है अमूल। बस अभी हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा और मिल्क की ज़रूरत पड़ी तो मैंने थोड़ा सा और ऐड कर लिया है ताकि जो अमूल पाउडर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैंने थोड़ा सा लगभग एक छोटा चम्मच जितना वैनिला एसेंस डाला, इसे अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच में आधा चम्मच मैंने डाला है बेकिंग सोडा और एक छोटा चम्मच भर के मैंने बेकिंग पाउडर डाला है। अब इसे मैंने मिक्स किया है, एकदम हल्के हाथों से आपको मिक्स करना है। ऊपर में थोड़ा सा आप मिल्क ऐड कर दें और पहले ऊपर पोर्शन आप अच्छी तरीके से मिला लें, फिर उसे धीरे से हल्के हाथों से फेंट लें। फेंटने के बाद मैंने एक कटोरी में लगभग दो तीन चम्मच भर के बैटर निकाल लिया है। उसमें मैंने थोड़ा सा कोको पाउडर मिलाया है, लगभग एक बड़ा चम्मच जितना कोको पाउडर डाला, उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे साइड में रखते हैं। मैंने लिया है यहाँ पे इडली स्टैंड केक बनाने के लिए। ऑयल ग्रीस करने के लिए मेरे पास ब्रश नहीं है, ब्रश थी वो टूट गई, तो मैंने हाथ में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लिया और उसको अच्छी तरीके से के जो हमारे इडली स्टैंड है उसमें लगा दिया। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा जो बैटर है वाइट वाला मैंने उसे डाला उसके बाद जो मैंने चॉकलेट पाउडर, कोको पाउडर मैंने ऐड किया था ना, उसको मैंने थोड़ा थोड़ा सा करके डाला और एक टूथपिक की सहायता से मैंने उसे इस तरीके से फैला दिया है। लग रही है ना कितनी प्यारी सी। तो आप जिस तरीके से चाहे आप डिज़ाइन बना सकते हैं। अगर आपकी आर्ट बहुत अच्छी है तो आप तरह तरह की डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो हमारा मार्बल केक होता है ना, वो इस तरीके से ही होता है। और जो मैंने वाइट वाला पोर्शन बैटर कर लिया है, आप चाहें तो उसमें कोको पाउडर यूज़ कर सकते हैं, और जो मैंने कटोरी पे निकाला था ना बैटर, उसमें आप वाइट वाला पोर्शन ही रख सकते हैं, तो आपका वो चॉकलेट मार्बल केक बन जाएगा। तो ये हमारी सिंपल सी इजी वाली झटपट से बनने वाली इडली स्टैंड पे पंद्रह मिनट में केक बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और मैंने पहले से इडली स्टैंड स्टैंड को प्री हीट कर लिया था, थोड़ा सा नीचे सॉल्ट डाल दिया था। फिर मैंने जैसे ही वो गर्म हो गया उसके ऊपर में मैंने स्टैंड को बैठा दिया था और उसके बाद फिर मैंने ढक के पंद्रह मिनट छोड़ दिया। पंद्रह मिनट के बाद हमारी झटपट से केक बन के तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है, आप ज़रूर इसे ट्राई करें, बच्चों को खिलाएं, खुद भी खाएं, बहुत ज़्यादा यमी लगता है। आप एकदम समझ नहीं पाएंगे कि ये इडली स्टैंड पे बना है या फिर आपने कढ़ाई पे बनाया या फिर आपने ओवन पे बनाया। बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था, बहुत सॉफ्ट बना था, स्पंजी बना था, बहुत यमी सा लग रहा था। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा आप सभी को कैसे लगी रेसिपी। आपने अगर पहले ट्राई भी किया है तो भी कमेंट करें, ना भी ट्राई किया हो तो भी मुझे आप ज़रूर कमेंट करें।
डॉक्टर के पास मैं गई थी अपना हेयर फॉल का प्रॉब्लम के लिए, क्योंकि बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। कहा जाता है कि आफ्टर प्रेगनेंसी बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। हर लेडीज़ के साथ ये प्रॉब्लम है, मेरे साथ बोल के नहीं है ऐसा, सबके साथ ऐसा प्रॉब्लम है। लेकिन उसके काफ़ी साल होने के बाद, प्रेगनेंसी के काफ़ी साल बाद भी बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। और अभी तो फ़िलहाल कुछ ज़्यादा ही झड़ रहा है, क्योंकि मैं पिछले डेढ़ साल से मैं अपने बाल नहीं फेंकती हूँ। एक पॉलीथीन के अंदर मैं उसे स्टोर करके रखती हूँ कि ये देखना है मुझे कि आखिर कितने बाल झड़ रहे हैं मुझे, मेरे। तो काफ़ी ज़्यादा बाल जमा हो गए हैं। तो अभी ख़राब लगता है ना कि एक टाइम के बाद एकदम बाल झड़ जाएंगे। और मुझे ये चीज़ बिल्कुल रियलाइज़ नहीं हुआ था कि मेरे बाल सच में इतने ज़्यादा झड़ गए हैं और एकदम अजीब सा लग रहा है देखने में भी, क्योंकि मैं बीच मांग तो निकालती नहीं हूँ, मैं हमेशा साइड मांग निकालती हूँ, यही बाल झड़ने के चक्कर में। और जब मैं मिरर पे भी देखती हूँ, कंघी करती हूँ, तब भी पता नहीं चलता है। इस बार जब मैं अपने ससुराल गई थी तो उनका था, उन लोगों का था कि बीच मांग निकालना है, तो बीच मांग निकालने के बाद भी मुझे समझ में नहीं आया। लेकिन जब मैंने अपनी फ़ोटोज़ वीडियोज़ देखा उस टाइम मुझे पता चला कि सच में मेरे बाल एकदम ख़त्म हो चुके हैं। जो यहाँ पे फ्रंट वाला पोर्शन है आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे एकदम बाल झड़ गए हैं, ना के बराबर आपको बाल दिख रहे होंगे। पीछे साइड में है, बैक साइड में है, आपको बाल दिख रहे होंगे, घने लग रहे हैं, लेकिन अगर फ्रंट ही चला जाएगा तो पीछे के बालों का करूँ मैं क्या।
तो इसलिए मैंने सोचा कि जब सब कुछ ख़त्म होने पे है तो क्यों ना अभी मैं डॉक्टर के पास जाके इमीडिएट अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करती हूँ। तो डॉक्टर के पास मैं गई, उनसे मैंने बात किया, जितनी भी जो भी प्रॉब्लम्स है मुझे वो सब कुछ मैंने शेयर किया। उन्होंने पूछा कोई आपको कुछ मेजर इशू है या कुछ भी वैसा हेल्थ इशू है? मैंने कहा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल भी कुछ नहीं है, सब कुछ ठीक है। सिर्फ इतनी सी प्रॉब्लम है कि वेट मेरा का बढ़ चुका है पहले से और खाना पीना तो ऐसे तो मैं खाती हूँ, शुगर मैंने बंद करके रखा हुआ है, शुगर मैं नहीं खाती हूँ, अल्टरनेट मैं यूज़ करती हूँ गुड़ गुड़ मैं लेती हूँ शुगर के बदले में। और थोड़ा सा बॉडी में वीकनेस टाइप का रहता है मेरा, थकान, जल्दी जल्दी थक जाती हूँ, बहुत ज़्यादा मैं काम नहीं कर पाती हूँ कंटिन्यू। और इवनिंग के बाद से पता नहीं क्या होता है, बिल्कुल मन नहीं करता है किसी से बात करने का, कुछ करने का। जो भी काम करती हूँ ना एकदम ऐसा लगता है पीछे से कोई धक्का मार रहा है, पुश कर रहा है और मैं अपना काम कर रही हूँ। तो ये सब कुछ मैंने उन्हें बताया और मैंने कहा कि पहले मैं एक्सरसाइज करती थी जब मैं मम्मी के यहाँ पे थी, डेढ़ दो साल पहले का बात है, तो डेली मैं अपने लिए टाइम निकालती थी लगभग एक घंटा मॉर्निंग में। लेकिन जब से मैं इस घर पे आई हूँ तो मैं बिल्कुल भी अपने लिए टाइम नहीं निकाल पा रही हूँ। शाम होने के बाद अगर भी मैं निकाल लूँ एक घंटा अपने लिए टाइम, बच्चे के पीछे टाइम चला जाता है, बाकी सब घर का काम के पीछे टाइम चल जाता है, खाना बनाना है, उसको जल्दी सुलाना है, जल्दी नहीं सोता है सुबह स्कूल के लिए उठने में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो और मुझे भी सुबह चार बजे उठना है, तो अगर मैं रात दस बजे नहीं सोऊंगी तो फिर मैं कैसे उठ पाऊँगी, नहीं उठ पाती हूँ। तो बहुत सारा प्रॉब्लम होता है और यहाँ पे पानी का भी प्रॉब्लम है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा दिक्कत फेस करना पड़ता है। सुबह जल्दी उठ के काम नहीं ख़त्म करो तो आपको पानी नहीं मिलेगा, पानी ख़त्म हो जाएगा तो फिर आप एकदम कुछ नहीं कर पाओगे। तो बहुत कुछ इशू है जिसके चलते मैं एक्सरसाइज नहीं कर पा रही हूँ यहाँ पे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मॉर्निंग में एक्सरसाइज कर लिया करो, बोलना आसान होता है, जो फेस कर रहा है सिचुएशन उसके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, मेरे लिए बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है इस घर पे एक्सरसाइज कर पाना। तो डॉक्टर से मैंने कहा कि मैं एक्सरसाइज अगर करती भी हूँ ना तो आज जैसे मैंने कर लिया, कल फिर टाइम नहीं होता है, कल स्किप हो जाता है, फिर उसके बाद दिन मैं करूँगी। तो ऐसे में कंटिन्यू एक होता है ना कि एक्सरसाइज करना, वो नहीं कर पा रही हूँ। डॉक्टर ने कहा कोई ज़रूरत नहीं है, आप जैसे हो ठीक हो, ऐसा भी नहीं है कि बहुत बुरे लग रहे हो आप। उन्होंने बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया मुझे, बहुत बुरे लग रहे हो तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप नॉर्मल खाना खाइए, जो खाना बन रहा है आप वही खाइए। बहुत ज़्यादा शुगर भी आप मत लीजिए, बहुत ज़्यादा फास्ट फूड वगैरह मत लीजिए। मैंने कहा नहीं खाती हूँ मैं फास्ट फूड। और उन्होंने कहा कि अगर आपको शुगर लेना भी है तो आप एकदम दिन भर में आधा चम्मच ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। चाय वगैरह अगर आप पीते हो तो आप चाय के साथ थोड़ी सी शुगर ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, पूरा छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल खाना खाइए, हेल्दी खाना खाइए और आप सुबह शाम दो टाइम वॉक पे जाइए, उन्होंने मुझसे ये कहा। तो सुबह तो जाना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। इवनिंग में देखती हूँ, आज से मैंने सोचा है कि थर्टी मिनट्स बाहर जाके वॉक कर लूँ दूध लाने के बहाने। लेकिन अगर नहीं हो पाता तो घर पे ही मैं बरंडा जो है हमारा, वहाँ पे ही मैं घड़ी देख के एकदम थर्टी मिनट्स तक वॉक करूँगी, क्योंकि बहुत ज़रूरी है अपने लिए, हेल्थ के लिए। आफ्टर थर्टी अपना बहुत सारा ख्याल रखना चाहिए, वरना बॉडी पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कॉम्प्लिकेशन स्टार्ट हो जाती है। तो मैं नहीं चाहती हूँ कि बीमार पड़ जाऊँ और बीमार पड़ूँगी तो देखने वाला कोई भी नहीं है यहाँ पे। मैं हूँ अथर्व है, हस्बैंड जॉब छोड़ के आके रह नहीं सकते हैं और ना मैं उन्हें कभी इस तरीके से कहूँ भी कि आप जॉब छोड़ दो और आके मेरी सेवा करो, बिल्कुल भी नहीं। और ना ही कोई आके हमेशा कर, करेगा यहाँ पे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबको अपना देखना है, सबको अपना घर है, अपना अपना घर है। कोई एक दो दिन कर देगा, दस पंद्रह दिन कर देगा, लेकिन लाइफ टाइम रह के कर पाना किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है। या फिर मैं भी उन लोगों की जगह में होती तो मैं भी लाइफ टाइम जाके किसी के लिए भी कर नहीं पाऊँगी। और तो बहुत सारा चीज़ है तो अपना ख्याल खुद को रखना, मेरे हस्बैंड का भी कहना है, मैं तो कभी तुम्हें नहीं बोलता हूँ ना, बहुत ज़्यादा मोटी हो, बहुत और लग रही हो, ऐसा कुछ भी नहीं कहता हूँ तो तुम जैसी हो ठीक हो, सब कुछ खाओ पियो, हेल्दी रहो, हेल्दी खाना खाओ, हेल्दी डाइट लो और खुश रहो। खुश रहोगी तो सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा और कोई भी लाइफ में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैंने भी अब से यही सोच लिया है कि चाहे कुछ भी हो जाए, हेल्दी खाना है, हेल्दी खाना खाती हूँ पर कोशिश करूँगी थोड़ा सा ध्यान दूँ और तीन टाइम का मील मैं प्रॉपर तरीके से लूँ, जो कि मैं नहीं ले पाती हूँ। मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट अच्छे से कर लेती हूँ, बाकी दोनों टाइम का खाना मैं स्किप कर देती हूँ। थोड़ा बहुत हल्का फुल्का सलाद वगैरह ले लिया, कभी हल्का सा पोहा ले लिया, या फिर वो भी नहीं लेती हूँ, कभी हॉर्लिक्स पी के सो जाती हूँ, क्योंकि बॉडी इतना थक जाता है ना, बिल्कुल मन ही नहीं करता है कुछ भी खाने का। तो अब से मैं ये सारे चीज़ों पे ध्यान रखूँगी। और अगर आपकी भी एज हो चुकी है थर्टी तो आप अपने आप पे एकदम ध्यान दिया करो, क्योंकि बाद में हो सकता है कि आप सभी को भी इस तरीके से कुछ कुछ प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाए। तो प्लीज़ आप अब सभी कोई अपना अपना ख्याल रखिए, क्योंकि स्टार्टिंग में लगता है ना कि अरे कुछ नहीं होगा, चलो ठीक है, तीस साल हो गया तो क्या हो गया, लेकिन नहीं, यही चीज़ हम लोग गलत करते हैं। हमें अपना पूरा ध्यान रखना चाहिए। जितना ध्यान हम बच्चों के पीछे लगाते हैं, हस्बैंड के पीछे लगाते हैं कि उनका ये चीज़ प्रॉपर होना चाहिए, खाना प्रॉपर होना चाहिए, सब कुछ एकदम सही तरीके से होना चाहिए, घर के काम पे ध्यान लगाते हैं, तो उतना ही ध्यान हमें खुद पे भी लगाना है। हमें हर तरीके से फिट रहना है। हम फिट रहेंगे, वो लोग भी फिट रहेंगे और घर का सारा काम भी हो जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के। तो बस फ्रेंड्स, मुझे आप सभी को यही शेयर करना था और मैं आप सभी को मेडिसिन भी दिखा देती हूँ। अथर्व की मेडिसिन भी उन्होंने एक छोटे से पाउच में दिया है और ये मेरी और अथर्व हम दोनों की मेडिसिन है। दोनों में नाम लिखा हुआ है दोनों की मेडिसिन की और बस उसका मेडिसिन भी चल रहा है। मैं भी अपना मेडिसिन कंटिन्यू करूँगी। आज से ही मैंने स्टार्ट करना है सारा मेडिसिन। तो देखती हूँ एक महीने के बाद क्या फ़र्क पड़ता है। सब कुछ आप सभी के साथ मैं शेयर करूँगी और एक महीने के बाद का रिज़ल्ट देखा जाएगा। डॉक्टर ने कहा है कि बाल वगैरह आप थोड़ा सा गूंथ के रखो और ऐसे तो मैं गूंथ के रखती हूँ। अभी मैंने बाल थोड़ा सा भीगा हुआ था ना, आज मैंने धोया था इसलिए मैंने बाल गूंथा नहीं है। मैं अभी आराम से उसे गूंथ के फिर रख दूँगी। और उन्होंने कहा है कि तीन बार आप शैम्पू करो वीक में, तीन बार ऑयलिंग भी करो जैसे कि आप करते हो वैसा ठीक है। और दो तीन बार आप सुबह से रात के अंदर कंघी किया करो। ये सब चीज़ उन्होंने मुझे कहा है तो देखते हैं अभी करके देखते हैं। और उन्होंने कहा नेक्स्ट मंथ अगर ज़रूरत मुझे लगेगा तो फिर मैं आपकी शैम्पू और ऑयल वो चेंज कर दूँगी। अभी आप जो लगाते हो वही लगाते रहो। अब देखते हैं क्या होता है, मेडिसिन पे डिपेंड कर रही हूँ अभी जैसा होता है देखा जाएगा। एलोपैथी तो बिल्कुल भी लेना नहीं चाहिए ये सब चीज़ में, क्योंकि वो थोड़े टाइम के लिए ज़रूर ठीक कर देगा। हो सकता है कि ग्रोथ भी होना स्टार्ट हो जाए बाल पे, लेकिन फिर जैसे ही आप मेडिसिन छोड़ोगे ना फिर से आपको प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए बिल्कुल भी एलोपैथी पे मत जाएं। अगर आपको परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए आप एक तो होम्योपैथी खाइए या फिर आयुर्वेद पे, आयुर्वेद का जो भी मेडिसिन सेंटर जो भी आपके नियरेस्ट होगा आप वहाँ पे जाओ और वहाँ से मेडिसिन लेके आओ, वो सबसे ज़्यादा बेस्ट है। उसके बाद होम्योपैथी है, वो भी अच्छा है, जड़ से सारा प्रॉब्लम को ख़त्म करता है। तो देखती हूँ अभी मैंने भरोसा किया है तो भरोसे पे ही आ, सारी दुनिया कायम है, सब कुछ कायम है। तो देखते हैं क्या होता है। तो फ्रेंड्स आज के ब्लॉग को हम यहीं पे करते हैं एंड जल्दी मिलो।
नए ब्लॉग के साथ, नई रेसिपी के साथ, नई नई चीज़ों के साथ। तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिए, ढेर सारी प्यार खुशियाँ लोगों में बांटते भी रहिएगा। Bye bye. Bye bye.